दोस्तों नमस्कार, मैं सतीश शर्मा जाफराबादी, आप देख रहे हैं run for life YouTube channel. दोस्तों मैं देवभूमि उत्तराखंड में हूं और उत्तराखंड में खेती किसानी में नए नए आविष्कार हो रहे हैं। दोस्तों आज मैं आपको एक गजब की वीडियो दिखा रहा हूं। आपने यूट्यूब की दुनिया में इससे पहले ऐसा वीडियो नहीं देखा होगा। जी हां दोस्तों, मैं आपको वर्मी वास का वीडियो दिखा रहा हूं। यह वर्मी वास क्या है? जिस तरह हम टॉनिक लेते हैं बीमारियों से बचने के लिए, हष्ट पुष्ट और तंदुरुस्त रहने के लिए मनुष्य टॉनिक लेता है, उसी तरह से फसलों के लिए, फलदार वृक्षों के लिए और तरह-तरह के जो आयुर्वेदिक प्लांट हैं उनको पल्लवित करने के लिए, उनको बेहतर रूप से बढ़ाने के लिए और अच्छा उत्पादन लेने के लिए ये वर्मीवाश एक नई तकनीक आई है। इसको किस तरह से प्राप्त करते हैं? केंचुए के जो स्वेद है, पसीना है, ये एक द्रव्य है, लिक्विड टॉनिक है। खेती किसानी और फलदार वृक्षों के लिए कैसे तैयार होता है, कैसे इसको आप पा सकते हैं, क्या इसके लाभ हैं, इसकी जानकारी देने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं माधुरी डबराल। माधुरी डबराल ने वर्मी कंपोस्टिंग में पीएचडी की डिग्री हासिल की है और यहाँ देश भर के कोने-कोने में ये वर्मी वाश हो या कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट हो, उसकी जानकारी दे रही है, ट्रेनिंग सेंटर चला रही हैं। इनका अता पता और पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। लेकिन फिलहाल आप दोस्तों देखिए वर्मी वाश क्या है। ये वर्मी वाश नया टॉनिक खेती किसानी और फलदार वृक्षों के लिए। आइए जानते हैं, लगातार पूरा वीडियो देखें। नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दें और इस दोस्तों इस वीडियो का लिंक अपने साथियों में जरूर शेयर करें और देखें यूट्यूब की दुनिया में पहला वर्मी वाश वीडियो। जी मैडम नमस्कार हमारे दर्शकों की ओर से।
जी धन्यवाद शर्मा जी आपका।
जी मैडम, पहले तो हमें हमारे दर्शकों को जो सीधे साधे किसान भाई हैं, ये वर्मी वाश है क्या, उसको थोड़ा सा डिफाइन कीजिए।
हाँ जी, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जैसे आपने वर्मी कंपोस्ट की तो आपने वीडियोस भी बनाई होंगी और लोगों को और हमारे किसान भाइयों को और बहनों को सबको पता भी है कि वर्मी कंपोस्ट जो है वो एक खाद है।
जी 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 जी
अब हाँ, बात आती है वर्मी वॉश की, तो वो मैं थोड़ा सा पहले इसका नाम का ही मैं आपको मतलब बता दूं कि वर्मी और वॉश ये दो वर्ड से बना हुआ है, एक है वर्म एक है वॉश।
वर्मी वाश जी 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 जी
यानी वर्म जो यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है वो अर्थवर्म के लिए, केंचुए के लिए इस्तेमाल हुआ है, और वॉश का मतलब है उसकी वॉशिंग्स।
केंचुए के लिए, जी जी
अब मैं बता दूं कि वॉशिंग्स का मतलब उसको जैसे हम, हम ये कह दें कि हम केंचुए को नहला के उसके जो पानी आता है हम उसे इकट्ठा कर लें, तो वर्मी की वॉशिंग्स जो हैं वो ये इस्तेमाल हम यहाँ पे करते हैं।
जी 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 जी
अब बताती हूँ मैं, जैसे केंचुआ आपने देखा होगा, केंचुए के बाहर एक लिसलिसा सा पदार्थ होता है, जब वो चलता है गीला सा मतलब एक तरल पदार्थ लगता है, जैसे ही वो तरल पदार्थ सूखता है केंचुआ खत्म हो जाता है, मर जाता है।
जी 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 तरल पदार्थ होता है। जी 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 जी
तो उस तरल पदार्थ का जो केंचुए के जीवन में है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, या मैं कहूँ सबसे इंपॉर्टेंट रोल है।
अच्छा, यानी उसका जीवन है सही मायने में तो।
जी बिल्कुल, क्योंकि वो केंचुआ जो है वो अपनी जो त्वचा है उसके माध्यम से ही सांस लेने की श्वसन क्रिया वो करता है।
जी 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 जी।
तो जब वो जो लिक्विड जो विस्कस है उसको हम साइंटिफिक टर्म हम उसको कहते हैं सिलोमिक फ्लूइड।
जी जी जी।
तो वो सिलोमिक फ्लूइड जो होता है, जिस जो केंचुए की जो परत है स्किन के बाहर, जो उसके त्वचा के बाहर एक परत होती है एक नमीदार, तो वो नमी सूखनी नहीं चाहिए, वो जो है उसको श्वसन क्रिया में मदद करती है।
अच्छा।
और क्योंकि उसमें श्वसन क्रिया में मदद करती है, जो एटमॉस्फेयर का ऑक्सीजन वगैरह सब उसी के थ्रू जो है वो केंचुए के अंदर प्रवेश करता है।
जी जी जी।
तो उसमें बहुत सारे बेनिफिशियल माइक्रो एंजाइम्स होते हैं।
अच्छा अच्छा।
उसमें इंसेक्टिसाइडल जैसे हम कहें कीटनाशक की प्रॉपर्टी होती है, फंजीसाइड का काम करता है, जैसे फंग जो फफूंदी नाशक होते हैं, तो इस तरह की उसमें बहुत सारी चीज़ें नेचुरली होती हैं, प्राकृतिक तौर पे उस पर होती हैं।
जी जी।
अब हम एक ड्रम के माध्यम से इस तरह का हम एक सेटअप तैयार करते हैं।
जी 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 जी। ये जो तैयार करने का प्रोसेस जो है बताने जा रही हैं।
ये मैं आप जी जी,
अच्छा ये जो हम देख रहे हैं आपने बहुत सारी बोतलें यहाँ रखी हुई हैं।
ये तैयार वर्मी वॉश है।
अच्छा ये तैयार वर्मी वॉश है।
जी जी, ये तैयार वर्मी वॉश है, ये आप देख लीजिए।
अच्छा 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 हाँ हाँ ये वन लीटर पैक है।
और ये हम ये हमारा एक लीटर का पैक है।
अच्छा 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 तो अब ये इसका प्रोसेस क्या है, किस तरह से इसको वर्मी वाश को तैयार किया जाता है, उसके बारे में थोड़ा समझाइए।
जी
जी।
जी, मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा एक 200 लीटर का हमने एक ड्रम लिया हुआ है।
जी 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 जी।
इस ड्रम में अगर आप देखें, या अभी तो नहीं दिख रहा है लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें जो हमने बीच में इसका एक आउटलेट यहाँ से दिया हुआ है सबसे पहले नीचे, यहाँ से हम इसको कलेक्ट करते हैं।
जी जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो हमने इस तरह से ये सारे ड्रम को कलेक्ट कर, जी, और यहाँ बिल्कुल
जी जी। इंटरकनेक्ट कर रखा है और इसे नली यहाँ आ रही है और इसमें से ये यहाँ ये वर्मी वाश कलेक्ट हो रहा है।
कलेक्ट होता है यहाँ पे। ठीक, अब यहाँ पे जो नीचे है सबसे इसके सबसे नीचे इसमें 20 एम एम का जो रोड़ा होता है, पत्थर कट पत्थर जिसे कहते हैं, वो हमने यहाँ पर एक फीट तक, एक सवा फीट तक हमने वो बिछाया हुआ है नीचे।
जी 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 जी। अच्छा नीचे इसमें पत्थर यानी कि छोटी छोटी जो होती हैं बजरी टाइप के होते हैं,
जी जी, जो बजरी बिल्कुल मोटी वाली 20 एम एम वाली, हाँ, यहाँ पर हमने लगभग ये एक सवा फीट तक इसको बिछाया हुआ है।
बीस एम एम वाली बजरी कितने फुट तक आपने इसमें? अच्छा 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 बजरी बिछा।
इस इसको बिछाने का भी मैं आपको रीज़न बता दूं कि हमें इसमें नीचे एक फ़िल्टर सिस्टम बनाना होता है, प्राकृतिक फ़िल्टर सिस्टम बनाना होता है।
अच्छा अच्छा फिल्टर सिस्टम जी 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 जी।
उसके लिए हमारा ये सेटअप पहले नीचे एक फ़िल्टर सिस्टम हम इसमें बनाते हैं।
अच्छा अच्छा।
इसमें 20 एम एम की बजरी होती है, उसके बाद फिर हमने 10 एम एम का इसमें 6 इंच तक रोड़ा बिछा बजरी बिछाई है, छः दस एम एम वाली।
अच्छा अच्छा। अच्छा जी।
नीचे मोटा है फिर थोड़ा कम है।
जी जी जी।
उसके बाद इसमें आपने देखी होगी जो मोटी बजरी आती है जिसमें रेत और बजरी मिक्स ही होती है, वो हमने यहाँ पे डाली हुई है।
जी जी जी। अच्छा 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 अच्छा।
उसके बाद जो ऊपर है इसमें फिर हमने छनी हुई बारीक जो रेत होती है, जो बारीक रेत है वो इसके अंदर पड़ी हुई है।
जी जी जी।
फिर इसमें एक जाली लगी अंदर, जाली के ऊपर दो सेंटीमीटर के इसमें जो है वो एक मिट्टी की परत है।
अच्छा अच्छा। अच्छा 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 जी जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
और उस परत के ऊपर फिर हमने यहाँ पर जो ये डेढ़ डेढ़ फीट वाला जो हमारा एरिया है ड्रम का ऊपर का, उसमें हमने डेढ़ से दो फीट में यहाँ पे कल्चर मीडिया के साथ ज़्यादा क्वांटिटी में केचुए मिलाए हुए हैं इसमें।
जी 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 जी। अच्छा केंचुए मिलाए हुए हैं यानी डेढ़ फुट के एरिया में।
हाँ, जो सबसे ऊपर है कल्चर मीडिया।
जी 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 जी।
अच्छा, जैसे हम कंपोस्टिंग करते हैं तो उसमें मटेरियल ज़्यादा होता है, केंचुए का डेंसिटी उसमें केंचुए का नंबर जो है वो कम होता है कंपोस्टिंग के लिए, लेकिन इसमें ठीक इसके उल्टा होता है।
जी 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 जी। जी। जी जी।
इसमें कल्चर मीडिया के हिसाब से केंचुआ का जो नंबर है वो ज़्यादा होते हैं, इसमें केंचुओं का घनत्व तो ज़्यादा है।
जी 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 जी।
तो केंचुए जब ज़्यादा होते हैं तो उसमें ठीक है इस तरह से फिर यहाँ पे हम लोग एक स्प्रिंकलर लगा देते हैं ऊपर से, जिसमें पानी लगभग टपकता है।
अच्छा, ये आपने पत्तियां डाल रखी हैं इसमें तो।
जी मैं ये यहीं आ रही हूँ।
जी।
तो यहाँ पे पानी टपकता रहता है, हम यहाँ पे अपने मैनुअली भी डाल सकते हैं अगर कोई स्प्रिंकलर नहीं लगा रहा है तो यहाँ पे हाँ पानी, क्योंकि पानी तो नमी चाहिए ही है केचुए के लिए।
अच्छा अच्छा, तो वैसे मैनुअल पानी डाल सकते हैं। जी जी, केचुए को नमी चाहिए। जी
जी अब ये जो हमने इसमें नीम के पत्ते इस्तेमाल किए हुए हैं, तो आप अपनी सुविधा अनुसार इसको, ये तो एक सिंपल ड्रम बन गया, कल्चर मीडिया हो गया, आपका पानी पड़ रहा है।
जी जी, नीम की पत्ती है। जी जी
अब जब वो पानी पड़ता रहेगा तो केंचुआ का घनत्व तो क्योंकि इसमें ज़्यादा है और साथ में इसमें कंपोस्ट भी है, तो कंपोस्ट के साथ इसमें केंचुओं का जो लिक्विड है, जो बाहर का सिलोमिक फ्लूइड है, वो पानी के साथ मिलकर और फिर हम इस तरह से फिल्टर सिस्टम से गुजरता हुआ ये यहाँ आता है और हम इसे यहाँ कलेक्ट करते हैं।
जी। जी जी जी। ये फिल्टर होते हुए जी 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 जी।
अब जो इसकी इसमें खूबियाँ हैं, जैसे जो जी ये तैयार है और ये हम कलेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे।
ये ये तैयार हो रहा है, ये जो हम, अच्छा अच्छा, इस तरह से ये जो है तैयार हो रहा है।
जी बिल्कुल, ये तैयार है, इसमें ये इसमें ऑलरेडी जो तैयार हुआ है ये निकल रहा है। तो अब हम इसको यहाँ से कलेक्ट करके फिर इसको पैक कर सकते हैं।
जी जी। हाँ, छान के इसको रख लेंगे।
जी बिल्कुल पैक कर लेंगे। अब मैं इसकी थोड़ी सी खूबी बता देती हूँ। तो ये जो है इंसेक्टी, जैसे लोग कहते हैं कीटनाशक जैविक कैसे है, तो आप इसको जैविक कीटनाशी बना सकते हैं, आप इसको जैविक फफूंदीनाशी बना सकते हैं।
जी। अच्छा अच्छा।
वो इस तरह से जैसे नीम है, इस तरह से एक आंकड़ा होता है, आँख जो होगा, और कड़ी पत्ता हो गया, हल्दी हो गई और लेमन ग्रास हो गई।
जी जी। जी।
तो इस तरह से हमारे जो पुराने आपने देखे होंगे कुछ ऐसे पौधे होते थे जिनकी इंसेक्टिसाइड में प्रॉपर्टी थी, जो ट्रेडिशनली यूज़ होते थे या फिर जैसे फंजीसाइड में इस्तेमाल होते थे, तो उस तरह के पौधों को हम कल्चर मीडिया में मिला के इसका वैल्यू एडिशन कर सकते हैं।
जी जी। जी। अच्छा, वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, यानी कि उसमें केंचुआ भी रहेगा कि बिना केंचुआ के भी कर सकते?
बिल्कुल। नहीं, केंचुआ तो रहेगा ही रहेगा।
केंचुआ भी रहेगा,
तो केंचुए के साथ साथ केंचुए की जो उस प्रॉपर्टी है वो तो मेन तो केंचुआ ही है, लेकिन उसके साथ हम इसको और वैल्यू एडिशन अगर कराना चाहते हैं तो नीम की पत्तियां हो गया, आंकड़ा हो गया, हल्दी हो गया, और इस तरह से जो जी बिल्कुल बिल्कुल, जो भी आयुर्वेदिक जिनकी खूबियाँ हैं, कड़ी पत्ता डाल सकते हैं, लेमन ग्रास डाल सकते हैं, जैसे जो इंसेक्ट को दूर करते हैं, जो फंगस को दूर करते हैं, तो वो हम इसमें वैल्यू एडिशन इसमें करवा देते हैं।
मेन तो केंचुआ ही है। जी जी। अच्छा, मरुआ एक पेड़ होता है आयुर्वेदिक, वो भी डाल सकते हैं। अच्छा, कढ़ी पत्ता है उस तरह का। अच्छा, लेमन ग्रास भी डाल सकते हैं। अच्छा अच्छा
और ये प्रॉपर एक वर्मी वॉश का सेटअप है, ये मैं आपके जानकारी में बता दूं।
अच्छा अच्छा। तो मैडम ये जो आपने छह ड्रम लगा रखे हैं, तैयार चल रहे हैं, इनसे कितने दिनों में कितना आप ये जो है वर्मी वाश यानी ये टॉनिक तैयार कर लेते हैं?
जी जी। हमारा जो ये है इसमें हम एक महीने में हम इसको तैयार करते हैं, फिर हम इसका मटेरियल बदल देते हैं। तो एक महीने में जो हमारा इससे है, हर ड्रम से जो है हमारा लगभग लगभग ढाई से तीन सौ लीटर इसमें तैयार हो जाता है, एक ड्रम से तैयार हो जाता है।
अच्छा अच्छा अच्छा। एक एक ड्रम से तैयार हो जाता है।
और इसकी अगर कैपेसिटी बढ़ानी हो तो हम केचो और ज़्यादा इसमें डालकर हम इसको, और पानी जिस तरह से डालते हैं तो हम इसमें रेगुलर, लेकिन उसके बाद पंद्रह दिन के बाद हम इससे रोज़ भी डालकर और हर अगले दिन हम इसमें वर्मी वॉश कलेक्शन कर सकते हैं।
अच्छा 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 अच्छा। कर कर सकते हैं।
तो कम से कम इसमें हम ढाई से तीन सौ लीटर और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ आठ सौ लीटर तक हम इसमें एक महीने में।
यानी ये ड्रम तो खाली कबाड़ से लिए जा सकते हैं और ये फिटिंग बहुत आसानी है इसमें जो ये हो रही है, इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं है।
जी बिल्कुल, कोई खर्चा नहीं है ये सब।
और
असल में हमारा जो मैं आपको बता दूं शर्मा जी, हमारा उद्देश्य सिर्फ बिजनेस करना या पैसे कमाना नहीं है।
जी मैडम, जी जी।
जो हमने ये काम शुरू किया है इसका एक उद्देश्य है कि किसान ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक यूज़ करें। हमारे घरों में जो पहुँचे भोजन या जो भी हम साग सब्जी वो ऑर्गेनिक पहुँचे।
जी।
तो और किसान इसको ज़्यादा से ज़्यादा तभी लेगा जब उसको निम्न दरों में ये मिलेगा।
मिलेगा। अच्छा मैडम, ये जो आपका एक लीटर का जो पैक है, ये आपने ढाई सौ लीटर एक उससे ड्रम से हो गया, यानी ये चार ड्रम है तो एक हज़ार लीटर और आठ ड्रम है तो दो हज़ार लीटर हो गया।
जी। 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 जी, आप कितना भी बड़ा इसको बना सकते हैं।
अच्छा, कितने दिन में हो गया ये दो हज़ार लीटर एक ड्रम से ढाई सौ लीटर?
ये एक महीने, एक नहीं, एक महीने में तो ये हमारा 2000 लीटर से भी, दो से ढाई हज़ार लीटर तक आराम से निकल जाता है।
एक महीने में। अच्छा, निकल जाता है।
जी।
तो ये क्या कॉस्ट क्या है इसकी, क्या बाजार में किस भाव से बिक जाता है ये?
ये अलग अलग कॉस्ट है, कोई ब्रांडिंग पे भी कुछ डिपेंड करता है और जैसे सौ रुपये लीटर से लेकर डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपये लीटर तक इसको लोग दे रहे हैं।
जी जी जी। अच्छा, तो इसका यूज क्या है, हम कैसे इसका इसको छिड़काव करेंगे फसलों में, फलदार वृक्षों में क्या करेंगे, इसका क्या इसका फायदा क्या है इसका छिड़काव करने का?
जी। देखिए, इसका मैं फ़ायदा बताऊं आपको। मान लीजिए जैसे आपके पौधे हैं, आप उसमें देखिए कहीं पर अगर कोई बीमारी सी आपको लगने लगी या कोई कमज़ोर पौधा दिख रहा है, आप इसका तुरंत छिड़काव कर दीजिए।
जी। अच्छा अच्छा, तो कितना पानी मिलाया जाएगा?
इसमें हम ये हम कहते हैं एक भाग इसका लेना होता है और तीन भाग हम इसमें पानी की रिकमेंड करते हैं, तीन भाग पानी मिलाकर
जी और अच्छा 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 अच्छा, यानी चार लीटर यदि बनाना है हमको छिड़काव तो एक लीटर में से तीन लीटर पानी मिला दिया, एक लीटर ये चार लीटर हो जाएगा, उस पर छिड़काव कर दिया जाए तो उसको एक तरह से नई ऊर्जा, नई अ, अ,
एक लीटर से ये चार लीटर हो जाएगा। जी बिल्कुल बिल्कुल। आप आपको मतलब आप ये मेरे कहने वाली बात नहीं है, आप जब अगर आपको इसमें कोई इस्तेमाल करें तो आप इसको देख सकते हैं, आपको रिजल्ट खुद ही दिख जाएगा।
जी। जी जी जी।
पौधा एकदम से आपका जो है वो चमकदार और बिल्कुल हेल्दी होके निकलेगा।
हेल्दी हो जाएगा।
बिल्कुल। और जब कहते हैं ना कि स्वस्थ शरीर में बीमारी भी कम लगती है, तो जितना पौधा आपका स्वस्थ होगा उतनी बीमारी कम आएगी।
जी जी जी। तो मैडम ये अमरूद, नींबू जरा इसके तरह के आम के फलदार वृक्ष सब में छिड़काव किया जा सकता है इसका।
ये ये सारी फसलों में काम करता है। बिल्कुल बिल्कुल, ये छिड़काव किया, ये बेल पे छिड़काव किया जा सकता है, ये बिल्कुल बिल्कुल,
अच्छा, ये जो लौकी, तोरई और करेला, ये जो इस तरह की बेल है उन पर भी इसका छिड़क
ये फलदार पौधों में छिड़काव किया जा सकता है इसका किसी भी तरीके से। अगर कोई वारी है, मैं ये नहीं कहूँगी कि हंड्रेड परसेंट इंसेक्टिसाइड का, लेकिन ये प्लांट को इतना हेल्दी बना देता है कि बीमारी के चांस ही कम हो जाते हैं।
चांस कम हो जाते हैं, हष्ट-पुष्ट हो जाता है पौधा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये क्या कीमत क्या है इसकी मैडम माने का?
ये अभी हम जो यहाँ पर है, ये हमारा जो है वो सौ रुपये लीटर हम यहाँ पे देते हैं।
जी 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 जी।
और बाकी देखते हैं किस किसान को कितनी ज़रूरत है, तो ऐसा नहीं है मतलब हम लोग उसको सिखा भी सकते हैं बना, हाँ कि आप बन, कोई, क्योंकि आपने देखा कि इसमें कोई बहुत बड़ा ऐसा कोई खर्चा नहीं है।
सिखा भी सकते हैं, बनाना भी सिखा सकते हैं आप। अच्छा मैडम, केंचुआ कितना एक एक ड्रम में, यानी दो, दो, दो सौ लीटर का ड्रम है, इसमें कितना केंचुआ चाहिए?
देखिए इसमें हमने जो एक डेढ़ ये है, इसमें हमारा लगभग जो है वो पंद्रह से बीस किलो केंचुआ हम इसमें डाल, वो ये हम पे अवेलेबल है इसलिए हमने डाला है।
अच्छा, बीस किलो केंचुआ।
कोई अगर कम के साथ करना चाहते हैं तो कम के साथ, हाँ
अच्छा अच्छा, कम भी डाल सकता है। तो ये केंचुआ जो इसमें एक बार डाल दिया गया, केंचुआ तो हमेशा इसी में रहेगा वो?
नहीं, जैसे ये खाद बनती है क्योंकि उसको खाना तो चाहिए, वो जीवित तो तभी रहेगा ना जब उसको खाना भी यहाँ पे मिलता रहेगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं नहीं, केंचुआ इसी में रखें और बाकी सब एक खाद।
नहीं, ये केंचुआ हम इसके साथ खाद के साथ जब हम इसे निकालेंगे तो केंचुआ खाद के साथ निकलता है, फिर हम वापस जब इसमें नया कल्चर मीडिया डालेंगे फिर केंचुआ इसमें फिर डाल देते हैं।
अच्छा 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 अच्छा। दूसरे केंचुआ डालेंगे कि उन्हीं उनको डालेंगे?
तो ये नहीं, आप उन्हीं को डाल दीजिए, ऐसा कुछ नहीं, हाँ, क्योंकि वो तो लगातार उसके शरीर में स्रावित हो रहा है द्रव, तो वो द्रव ऐसा नहीं है कि एक बार इस्तेमाल।
अच्छा, उन्हीं, अच्छा अच्छा। जी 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 जी। तो इसमें ये जो आपने इसमें ट्रे में रख रखे हैं, इसमें ये केंचुआ है?
ये देखिए, ये ये केंचुआ है, हाँ, ये हमने, आप ये देखिए इस तरह से हम इसमें कंपोस्ट के साथ इतने सारे केंचुए हम ये इस तरह से ये तैयार हैं और फिर हम ये इसमें डाल देते हैं।
जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा, इस तरह से। अच्छा, तैयार।
तो जैसे वर्मी कंपोस्टिंग बेड में जो हम केचुए डालते हैं उससे ज़्यादा केचुए इसमें पड़ते हैं।
अच्छा मैडम, ये कौन सी कोई अच्छी क्वालिटी जो क्वालिटी का किस्म का केचुआ है इसमें जो अच्छा ये ये वर्मी वास बनता हो, ऐसा कोई विशेष बात है कि किस?
नहीं, केचुए सभी हैं जो कि द्रव श्रावित करते हैं।
जी।
जैसे आइसीनिया बहुत ज़्यादा द्रव श्रावित करता है तो आइसीनिया को इस्तेमाल कर सकते हैं।
अच्छा अच्छा आइसीनिया।
हम यहाँ पे यूड्रिलस हमारे पास है, हम यूड्रिलस भी इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा यूट्रस इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी, वैसे लेकिन क्या है आप देखिएगा कि केंचुआ अगर एक जगह में कहीं पे आइसीनिया आइसीनिया में आसानी से दिख जाता है, इसलिए मैं आइसीनिया की बात तो वो बहुत ज़्यादा द्रव निकालता है अपना।
जी। अच्छा अच्छा तो मैडम कब से कितने दिन से आप ये बना रही हैं वर्मी वास?
ये तो हम लोग जो है, ये वाला वर्मी वॉश हमारा जो यहाँ पे हमने सेटअप किया है, वैसे तो हम लोगों को यहाँ पे पंद्रह साल हो गए हैं बनाते हुए।
अच्छा अच्छा वर्मी वास बनाते हुए। तो ये भारत में वर्मी वास कब से चल रहा था? पहले बाहर इसका जन्म कहाँ से भारत में पहले आया कि विदेशों में ये काम हुआ?
नहीं, वर्मी वॉश जो है वो वर्मी कंपोस्ट के समय से ही चल रहा है।
अच्छा, लेकिन लोगों को जानकारी अच्छा।
हाँ, लेकिन लोगों की जानकारी में नहीं था और जैसा कि बाहर देशों में तो बहुत हो रहा है। इसमें एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा और बता दूं, कहीं पे लोग, क्योंकि लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं और मेरे पास कई बार ऐसे सवाल आते हैं, तो आपके माध्यम से मैं बताना चाहूँगी कि इसमें दो तरीके से होता है।
जी। जी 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 जी।
एक तो ये वर्मी वॉश है जो मैंने आपको प्रॉपर, ये प्रॉपर सेटअप है वर्मी वॉश का और इसी को हम वर्मी वॉश कहेंगे।
ये प्रॉपर सेटअप है, जी। जी जी जी।
एक लोग क्या करते हैं कि जैसे इस तरह की कंपोस्ट आपने बनाई तो कहीं बैग में बन रही है कहीं, और वो उसकी एक निकासी निकाल देते हैं, पानी का डालेंगे और फिर वो निकासी के द्वारा जो निकल जाता है, तो लोग उसको भी वर्मी वॉश का ही नाम देते हैं।
जी। जी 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 जी। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा तो जबकि वो वर्मी वास
वो वर्मी वॉश नहीं होता है, वो कंपोस्ट ही हम उसे कहते हैं, लिक्विड कंपोस्ट हम उसे बोल सकते हैं, उसको बोल सकते हैं क्योंकि उसमें वही गुण हैं जो कंपोस्ट के हैं।
अच्छा लिक्विड कंपोस्ट है।
दूसरी एक चीज़ और बहुत आ, मैं जा, ज़रूरी जानकारी देना कि वो जो लोग कलेक्शन करते हैं, मेरा उनसे कहना है, अनुरोध है कि वो उसको इस तरह का लिक्विड निकलता है बेड से और वो उसको कलेक्ट करते हैं।
तो दोस्तों जी जी जी। जी जी जी। वो इस तरह का है, वो इस तरह का लिक्विड है। जी जी जी।
तो मेरा ये
जैसे आपके इस बेड से निकल रहा है लिक्विड, तो लोग इसको कलेक्ट करके
जी, ये क्योंकि इसमें जब हम पानी छिड़काव करते हैं तो वो इस तरह से रिसाव निकलता ही निकलता है।
निकलता है।
तो बिल्कुल।
इसको जो लोग वर्मी वास कहने लगते हैं, जबकि ये वर्मी वास नहीं है।
अच्छा, मैं एक जानकारी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैं ये आपको बता रही हूँ कि जब ये कच्चा गोबर होता है, लोग तभी से छिड़काव करते हैं और तभी से इकट्ठा करने लगते हैं।
जी।
ये हानिकारक भी हो सकता है क्योंकि ये गोबर अभी ताज़ा है, तो इस ये अभी पूरी तरह डिकम्पोज नहीं हुआ नहीं हुआ है।
अच्छा, हानिकारक। डिकम्पोज पूरी तरह से नहीं हुआ, इसमें समय लगता है,
हाँ, तो अगर आपको इकट्ठा भी करना है तो आप ये तब करें जब आप देखें कि आपकी 90 परसेंट से ज़्यादा कंपोस्ट बन चुकी है, उसके बाद इकट्ठा करें।
बन चुकी हो। तो दोस्तों आपने देखा, सुना और समझा, मैडम ने कितने बेहतर ढंग से समझाया है कि लिक्विड वर्मी कंपोस्ट क्या है और सही मायने में वर्मी वास क्या है। इसका अंतर लोगों को समझना चाहिए, आपको भी समझना चाहिए। लोगों लोगों को, किसान भाइयों को, सीधे साधे किसान भाइयों को बहुत सारे लोग बहका रहे हैं, बरगला रहे हैं, उनको भ्रम में डाल रहे हैं। लेकिन मैडम ने जो जानकारी दी है वो गजब की जानकारी है। मैडम इस विषय में जानी मानी विशेषज्ञ हैं, पीएचडी हैं। आप लोगों को यदि कुछ सीखना है और विशेष बेहतर बढ़िया काम करना है तो सीधे इस जो ये Charekha India vermicomposting farm है, यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी जानकारी दे रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों। मैं सतीश शर्मा जाफराबादी, Charekha India vermicompost farm से नमस्कार।